नमस्कार, जयतु Bharat GST and other laws discussion and analysis के आज के अंक में आपका स्वागत है।
CGST रूल्स 2017 के रूल 86 ए के अंतर्गत ये प्रावधान है कि किसी भी एसएससी के इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में बैलेंस होने के बावजूद भी कुछ सर्कमस्टांसिस में उस बैलेंस में से ड्यूटी के लिए अमाउंट डेबिट करने अथवा रिफंड के लिए अमाउंट डेबिट करने पर डिपार्टमेंट रोक लगा सकता है। उसके संदर्भ में कुछ दिशा निर्देश, कुछ गाइडलाइंस जारी की है। वो क्या गाइडलाइंस है वही आज के अंक में देख लेते हैं। रूल 86 ए के सब रूल 1 के अंदर यह दर्शाया गया है कि the commissioner और an officer authorised by him in this behalf not below the rank of assistant commissioner, अर्थात या तो कमिश्नर स्वयं या उसके द्वारा जो भी अधिकृत अधिकारी हो वह इस रूल के अंतर्गत एक्शन ले सकता है, लेकिन इस प्रकार का जो अधिकृत अधिकारी है वह असिस्टेंट कमिश्नर की रैंक से नीचे नहीं होना चाहिए। अर्थात असिस्टेंट कमिश्नर या उससे अबाव के जो भी अधिकारी है उसको कमिश्नर ऑथोराइज कर सकता है रूल 86 ए के अंतर्गत एक्शन लेने के लिए। इस संदर्भ में यह गाइडलाइंस इश्यू की है कि जो प्रिंसिपल कमिश्नर या कमिश्नर हैं वह इस प्रकार से अपने सबॉर्डिनेट ऑफिसर्स को ऑथोराइज कर सकते हैं कि जिसके अनुसार इनएलिजिबल और fraudulent availed input tax credit की रकम जिन केसेस में अप टू रुपीज 1 करोड़ हो, उस केस में डेप्यूटी कमिश्नर या असिस्टेंट कमिश्नर रूल 86 ए के अंतर्गत एक्शन ले सकते हैं, जहां पर amount above rupees 1 crore but not exceeding rupees 5 crore हो, वहां पर एडिशनल कमिश्नर या जॉइंट कमिश्नर एक्शन ले सकते हैं, और जहां पर इस प्रकार की रकम 5 करोड़ रुपीस से ज्यादा हो वहां पर प्रिंसिपल कमिश्नर या कमिश्नर स्वयं एक्शन ले सकते हैं। रूल 86 ए में यह दर्शाया गया है कि the commissioner having reason to believe, यह जो हैविंग रीजन टू बिलीव है यह वर्ड काफी इंपॉर्टेंट है। Having reason to believe that credit of input tax available in the electronic credit ledger has been fraudulently availed or is ineligible, यानी दो रीजन हो, या तो फ्रॉडुलेंटली अवेल हो क्रेडिट या इनएलिजिबल InputTaxCredit हो, ऐसा रीजन टू बिलीव हो तब यह एक्शन डिपार्टमेंट के द्वारा लिया जा सकता है।
इस संदर्भ में यह गाइडलाइंस जारी की गई है कि यह पावर जो है disallowing of debit electronic credit ledger में से, यह मैकेनिकल मैनर में हर केसेस के अंदर यूज नहीं करना है, लेकिन हर केस के जो फैक्ट्स हैं उनको केयरफुली एग्जामिनेशन करने के बाद में यदि यह लगता है कि यह केस फिट है रूल 86A के अंतर्गत पावर एक्सरसाइज करने के लिए, तभी वह पावर एक्सरसाइज करने चाहिए, तभी डेबिट डिसअलाउ करनी चाहिए। क्योंकि इस प्रकार का ये जो पावर है ये एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नेचर का पावर डिपार्टमेंट को दिया गया है, जिसमें किसी भी केस की कंप्लीशन होने से पहले, इन्वेस्टिगेशन होने से पहले ही इस प्रकार का रोक लगा दिया जाता है, इसलिए मैक्सिमम केयर और कॉशन लेना आवश्यक है। यहाँ पर यह भी बताया गया है कि जब इस तरह की एक्शन लेनी हो तब ऑब्जेक्टिव डिटर्मिनेशन के बेसिस पर होना चाहिए, जिसमें एविडेंसेस जो भी कलेक्ट किए गए हों या रिकॉर्ड पर आए हों उनके आधार पर डिसीजन लेना चाहिए, न कि केवल शंका के आधार पर या सब्जेक्टिव कंसिडरेशन के ऊपर इस प्रकार के डिसीजन लिए जाने चाहिए। तो इस प्रकार से जो रीजन टू बिलीव है वह एक इंपॉर्टेंट वर्ड है और उसके लिए क्या-क्या चीजें ध्यान रखनी चाहिए उसके दिशा निर्देश दिए गए हैं। उसके अलावा यह जो डेबिट पर रोक लगाने का निर्णय है वह दो केस में लिया जा सकता है, जहां पर InputTaxCredit fraudulently avail की हो या इनएलिजिबल InputTaxCredit ली हो, और वह किस-किस केस में हो सकता है वह रूल 86A के सब रूल 1 में दर्शाया गया है। यह जो रूल 86A के सब रूल 1 के अंतर्गत जो दर्शाए गए हैं कि किन-किन कारण से फ्रॉडुलेंटली अवेल या इनएलिजिबल InputTaxCredit हो सकती है, उसमें यह ए बी सी डी चार बताए हैं। The credit of input tax has been availed on the strength of tax invoice or debit notes or any other document prescribed under Rule 36 issued by a registered person, यानी जो टैक्स क्रेडिट ली है वह उसके लिए डॉक्यूमेंट्स तो प्रॉपर हैं, लेकिन जो इश्यू करने वाला रजिस्टर्ड पर्सन है वह नॉन एग्जिस्टेंट पाया गया है, अर्थात उसने जो अपना बिजनेस प्रीमाइसिस बताया गया है वहां पर या तो वो इंसान या फर्म पाई नहीं गई है या वहां से किसी भी प्रकार का बिजनेस नहीं हो रहा है। और इसी में सेकंड कैटेगरी है विदाउट रिसिप्ट ऑफ गुड्स और सर्विसेज और बोथ, अर्थात डॉक्यूमेंट्स तो रूल 36 के अंतर्गत प्रॉपर पाया गया है, लेकिन वह बिना किसी रिसिप्ट ऑफ गुड्स और सर्विस के केवल डॉक्यूमेंट्स लेके उसके आधार पर InputTaxCredit ले ली गई है। तो इन दोनों ही केस के अंतर्गत यह फ्रॉडुलेंटली अवेल्ड या इनएलिजिबल InputTaxCredit माना जाएगा।
बी के अंदर बताया the credit of input tax has been availed on the strength of tax invoice और डेबिट नोट्स और any other document prescribed under rule 36 in respect of any supply the tax charged in respect of which has not been paid to the government. अर्थात जहाँ पर डॉक्यूमेंट्स भी प्रॉपर है, सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विस भी हुआ है और जो सप्लाई करने वाला रजिस्टर्ड पर्सन है वह भी एग्जिस्टेंस, एग्जिस्टेंस में है, लेकिन वह सप्लाई करने वाले रजिस्टर्ड पर्सन ने GST या जो टैक्स इनवॉइस के अंदर बताया है वह सरकारी खजाने में जमा नहीं करवाया है, तो उस केस के अंदर भी यह InputTaxCredit इनएलिजिबल हो जाती है। The registered person availing the credit of input tax has been found non-existent or not to be conducting any business from any place for which registration has been obtained. यह जो सी कैटेगरी है जिसने InputTaxCredit ली है उसके बारे में है, अर्थात जो InputTaxCredit ले रहा है वही रजिस्टर्ड पर्सन यदि उसने जो बताई है उस प्रीमाइसिस पर एग्जिस्टेंस में नहीं है या वह फर्जी तरीके से रिफंड ले रहा है, केवल रिफंड लेने के लिए ही उसने अपना रजिस्ट्रेशन लिया है या InputTaxCredit pass on करने के लिए रजिस्ट्रेशन लिया है, अन्यथा वह कोई भी बिजनेस नहीं कर रहा है, तो उस प्रकार के केसेस ये कैटेगरी सी के अंतर्गत आ जाएँगे। और कैटेगरी डी में बताया है the registered person availing any credit of input tax is not in possession of a tax invoice और डेबिट नोट और any other document prescribed under rule 36। अर्थात जहाँ पर रजिस्टर्ड पर्सन जो इनपुट टैक्स की क्रेडिट अवेल की है उसके पास में रूल 36 के अंतर्गत टैक्स इनवॉइस, डेबिट नोट या अन्य प्रकार के जो भी रूल 36 में प्रिस्क्राइब्ड डॉक्यूमेंट है वह उसके पास नहीं है। तो इन श्रेणी के अंदर जो भी केस आते हों उन केसेस के अंदर for reason to be recorded in writing, अर्थात यहाँ पर जो भी प्रॉपर ऑफिसर है असिस्टेंट कमिश्नर से लेके कमिश्नर तक अमाउंट के आधार पर उसको रीजन टू बिलीव अपना फॉर्म करना है और वो रीजन राइटिंग में अपने रिकॉर्ड में फाइल के अंदर रिकॉर्ड करना है और उसके आधार पर ऑर्डर इश्यू करना है कि not allow debit of an amount equivalent to such credit in electronic credit ledger for discharge of any liability under section 49 और for claim of any refund of any unutilized amount. जितनी amount fraudulently availed input tax credit की है या इनएलिजिबल InputTaxCredit की है, केवल उतनी ही अमाउंट को Disallow करना है डेबिट करने के लिए, उससे ज्यादा अमाउंट को नहीं करना है। बाकी की अमाउंट टैक्स पेयर उपयोग में ले सकता है और जितनी अमाउंट Disallow की है वह सेक्शन 49 के अंतर्गत GST भरने के लिए भी उपयोग में नहीं लिया जा सकता और रिफंड के लिए भी उसे डेबिट करने में उपयोग में नहीं लिया जा सकता।
रूल 86 ए के अंतर्गत जो पावर्स हैं वे डीजीजीआई के ऑफिसर्स उन पावर्स को एक्सरसाइज कर सकते हैं। उन्हें इन्वेस्टिगेशन के दौरान यह पता चले कि किसी एसएससी ने फ्रॉडुलेंटली या ineligible InputTaxCredit avail की है तो इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में से उस अमाउंट का डेबिट डिसअलाउ कर सकते हैं। लेकिन सेक्शन 65 या 66 के अंतर्गत ऑडिट करते समय जो CGST के ऑडिट कमिश्नरेट के ऑफिसर्स हैं उन्हें ऐसा लगता है कि टैक्स पेयर ने फ्रॉडुलेंटली या ineligible InputTaxCredit avail की है तो वे स्वयं रूल 86 के अंतर्गत एक्शन नहीं ले सकते, लेकिन उस मैटर को वे ज्यूरिसडिक्शनल CGST कमिश्नर को रिफर कर सकते हैं और ज्यूरिसडिक्शनल CGST कमिश्नरेट के प्रॉपर ऑफिसर, असिस्टेंट कमिश्नर से लेकर कमिश्नर, प्रिंसिपल कमिश्नर लेवल तक के ऑफिसर अमाउंट के आधार पर वे योग्य निर्णय लेकर रूल 86 ए के अंतर्गत ऑर्डर इश्यू कर सकते हैं। जब भी रूल 86 ए के अंतर्गत InputTaxCredit के उपयोग पर रोक लगाने का निर्णय लिया जाता है, उस समय यह एक्सपेक्टेड है कि जो भी ऑफिसर है, असिस्टेंट कमिश्नर से लेकर कमिश्नर तक का, जो यह पावर एक्सरसाइज करता है, वह यह सुनिश्चित करे कि इस प्रकार की जो रकम है InputTaxCredit की वह या तो फ्रॉडुलेंटली अवेल्ड है या इनएलिजिबल है, और रूल 86 ए के अंतर्गत यह निर्णय लेना इसलिए आवश्यक है क्योंकि अन्यथा वह जो टैक्स पेयर है वह फ्रॉडुलेंटली अवेल्ड या इनएलिजिबल InputTaxCredit को या तो उपयोग कर लेगा या अन्य पर्सन को पास ऑन कर देगा, जिससे रेवेन्यू के इंटरेस्ट को हानि होगी, राजस्व को नुकसान होने का चांस है। जो InputTaxCredit fraudulently avail की है या इनएलिजिबल है, उतनी ही अमाउंट को डेबिट करने के लिए डिसअलाउ करना चाहिए, उससे ज्यादा अमाउंट को डिसअलाउ नहीं करना चाहिए। और जब भी इस प्रकार का ऑर्डर हो वह पोर्टल पर उसकी जानकारी रजिस्टर्ड पर्सन को देनी चाहिए और उसमें यह भी जानकारी देनी चाहिए कि किस ऑफिसर ने यह डेबिट डिसअलाउ किया है, ताकि टैक्स पेयर यदि कोई रिप्रेजेंटेशन करना चाहे, अपना पक्ष रखना चाहे तो उस ऑफिसर के समक्ष अपना पक्ष रख सके। रूल 86 ए के सब रूल 2 में दर्शाया गया है, the commissioner और the officer authorised by him upon being satisfied that conditions for disallowing debit of electronic credit ledger as above no longer exist, allow such debit. जब ऐसा लगता है कि जिन कारणों से डेबिट डिसअलाउ किया था वो कारण अब नहीं है, तब वह वापस से डेबिट अलाउ कर सकता है।
इस संदर्भ में यह जो गाइडलाइंस इश्यू की गई है उसमें यह बताया गया है कि या तो ऑफिसर ऑन his own अर्थात खुद को ही यदि पता चले कोई एविडेंसेस आए उनके सामने या टैक्स पेयर के द्वारा मटेरियल एविडेंसेस सबमिट करने पर यदि ऑफिसर संतुष्ट हो जाता है तो इस प्रकार का ऑर्डर कर सकता है और उसमें जिस अमाउंट के लिए एविडेंसेस आए हैं कि इतनी amount eligible InputTaxCredit है या फ्रॉडुलेंटली अवेल नहीं की है, तो उतनी अमाउंट को अलाउ कर सकते हैं, उतनी अमाउंट का रिस्ट्रिक्शन हटा सकते हैं। लेकिन इस प्रकार का रिस्ट्रिक्शन हटाने का ऑर्डर भी इश्यू करने से पहले रीजन फाइल के अंदर राइटिंग में रिकॉर्ड करना आवश्यक है। ऑफिसर कोई भी प्रकार से एक्शन यदि लेता है रूल 86 ए के अंतर्गत, तो जब रिस्ट्रिक्शन लगाता है उस समय भी फाइल में राइटिंग में रीजन रिकॉर्ड करने चाहिए और जब इस प्रकार के रिस्ट्रिक्शन हटाता है तब भी फाइल में राइटिंग में रीजन रिकॉर्ड करने चाहिए। इससे रीजनेबल एक डिसीजन पर अराइव हुआ है ऑफिसर, यह बाद में भी पता चल सकता है और डिस्क्रिशनरी पावर एक्सरसाइज नहीं कर सकता। रूल 86 ए के सब रूल 3 के अंतर्गत जो भी रिस्ट्रिक्शन रूल 86 ए के सब रूल 1 में लगाए हैं उनकी इफेक्ट केवल एक साल तक रहेगी। एक साल की अवधि समाप्त होने पर यह रिस्ट्रिक्शन रूल 86 ए के समाप्त हो जाएँगे और जो InputTaxCredit Disallow कर दी थी डेबिट करने के लिए वह वापस से टैक्स पेयर यूज कर सकता है InputTaxCredit. इन्हीं चीजों को ध्यान में रखते हुए यह दिशा निर्देश दिए गए हैं कि इस प्रकार के जो भी एक्शन हैं उनसे क्योंकि रेवेन्यू के इंटरेस्ट को ध्यान में रखकर ये एक्शन लिया जाता है और जहाँ पर इस प्रकार का एक्शन लिया जाता है वहाँ पर टैक्स पेयर का वर्किंग कैपिटल भी ब्लॉक हो जाता है, तो ऐसे केसेस में इन्वेस्टिगेशन और एडजुडिकेशन जल्द से जल्द कंप्लीट कर देना चाहिए, जिससे जिस उद्देश्य से यह रूल 86 ए के अंतर्गत एक्शन लिया है उस उद्देश्य की पूर्ति की जा सके।
आज के अंक में बस इतना ही। धन्यवाद। Please like, share and subscribe. आपको और किसी GST रिलेटेड विषय पर जानकारी चाहिए विशेषतः तो कमेंट्स में लिख सकते हैं। जय हिंद।